जानवरों के नाम और रंगों के नाम तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे जानवरों के नाम तो जानवरों के इंगलिश में क्या बोलते हैं? अनिमल्स नेम क्या बोलते हैं बेटा? अनिमल्स नेम अब देखो हमारे पास सबसे पहले कौन सा है? शेर शेर को इंगलिश में क्या बोलते हैं? लायन क्या बोलते हैं लायन उसके बाद है भालू भालू को क्या बोलते हैं बीर क्या बोलते हैं भालू को बीर उसके बाद है हाती हाती को इंगलिश में बोलते हैं एलिफैन क्या बोलते हैं बेटा एलिफैन फिर खरगोश को क्या बोलते हैं रैबेट खरगोश को क्या बोलत है rabbit हिरन हिरन को क्या बोलते हैं डियर आया समझ में तो बहुत सारे ऐसा नहीं कि यही नाम है जानवरों के तो बहुत शाल नाम होते ना color's name जाना जरूरी है ना? अगर कोई आप से पूछे की black color yellow color तो आपको कभी कभी तो उनके Hindi मीदी मीदी नी बता होते हैं है ना? टो रंगो के नाम रंगो के नाम रंगो को brain कोべते हैं colors name क्या बोलते है बेटा color's नेम तो हम रंगो के नाम सीखें जैसे की काला काला को क्या बोलते हैं ब्लैक काला कलर वो होता है जो कौन सा होता है ब्लैक नीला कौन सा कलर होता है ब्ल्यू पीला किसको बोलते हैं यलो को किसको बोलते हैं मेटा यलो को उसके बाद है हरा हरा को बोलते हैं ग्रीन उसके बाद है गुलाबी गुलाबी को हम बोलते हैं पिंक और उसके बाद है लाल लाल को हम बोलते हैं रैड तो जरूरी नहीं है कि मैम ने जो लिखे हैं आप वही लिखे अगर आपको इसके लावा और भी रंगों के नाम आते हैं जानवरों के नाम आते हैं तो आप लिख स जानवरों के नाम लिखेंगे, फिर उस पे नाम लिखेंगे, फिर रंगों के नाम लिखेंगे. ओर्के स्ट्रेंट्स, आया समझ में? थेंक यू सो माच. स्टे होम, स्टे सेव.